Bihar सरकार ने प्रदेश में भिखारियों के लिए एक अनोखी पहल शुरू की है। ये पहल किसी और राज्य में अब तक शुरू नहीं की गई है। दरअसल Bihar में जल्द भिखारियों को Smart Card मिलने वाला है। इसमें उनका पूरा ब्यौरा रहेगा और वे सरकारी लाभ के हकदार होंगे। तो चलिए पहले जानते हैं इस Smart Card का क्या होगा फायदा। भिखारियों की संख्या पर नियंत्रण रखा जा सकेगा। सरकार के पास पुनर्वास के लिए डाटा बैंक बनेगा। सरकार को पता चल सकेगा कि किस योजना का लाभ उनको मिल रहा है। पुलिस के पास भी रहेगा भिखारियों का पूरा रिकॉर्ड। Smart Card में क्या क्या होगी जानकारी। इस कार्ड में कार्ड धारक की फोटो, नाम, वर्तमान व स्थायी पता, शैक्षिक योग्यता, बीपीएल व आधार संख्या, भिक्षाटन की वजह व जगह, वैवाहिक स्थिति, धर्म, स्वास्थ्य की स्थिति, आश्रय का प्रकार, निर्भर परिवारों की संख्या मौजूद होंगे। Bihar सरकार भिक्षावृत्ति निवारण योजना की शुरुआत इसलिए कर रही है क्योंकि गया में देश भर से, जबकि Bodhgaya में दक्षिण एशिया समेत विश्व के कई देशों से लोग आते हैं। दोनों की धार्मिक मान्यता होने की वजह से लोग यहाँ दान भी करते हैं। कई पर्यटक विदेशी मुद्राओं में भी भिक्षा देते हैं। मंदिरों के आसपास भीख मांगने वाले बच्चे व युवक युवतियां विदेशी भाषाओं के शब्द बोलते भी दिख जाते हैं। दान से कमाई की वजह से यहाँ भिखारियों की तादाद बढ़ती ही जा रही है। आपको बता दें कि इस योजना की शुरुआत गया Bodhgaya से की जा रही है। भिखारियों को सरकारी योजनाओं का लाभ दिलाने के लिए उनका ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन शुरू कर दिया गया है। मुख्यमंत्री भिक्षावृत्ति निवारण योजना के तहत State Society for Ultra Poor and Special Welfare को इस काम का जिम्मा दिया गया है। News desk.